माता की सेवा करने के लिए जा रहे हैं तो सबसे पहले मंडी आए और मंडी से गाजरें खरीदते हैं गौ माता के लिए। Thank you.
मंडी से गाजरें लेकर हम लोग निकल पड़े थे अपनी मंजिल की ओर। तो जैसे हम लोग आगे बढ़े, हमको मंडोर हाईवे रोड पर एक नंदी महाराज मिले जो साइड के अंदर बैठे थे। हमने अपनी गाड़ी वहाँ पर रोकी और नंदी महाराज को गाजर खिलाई। नंदी महाराज बड़े ही आराम से गाजर खा रहे थे और मैंने इनको बहुत सारी गाजर खाने को डाल दी और इनका आशीर्वाद भी ले लिया। और ये नंदी बड़े आराम से गाजर का आनंद लेते हुए खा रहे थे। और इनकी सेवा करने के बाद हम लोग और आगे बढ़े ही थे कि हमको नंदी, गोमाता और बछड़े आते दिख रहे थे। हमने इन सबको पहले ही साइड के अंदर बुलाया और फिर इनको गाजर की सेवा शुरू कर दी और ये बहुत आराम से खा रहे थे। और कुछ बछड़े तो बहुत ज़्यादा छोटे ही थे जिनसे सही से खाया भी नहीं जा रहा था और उन्होंने खाने की कोशिश की थी। धीरे-धीरे खाएंगे तब सीख जाएंगे, जैसा कि आप वीडियो के अंदर देख रहे हो। हम लोग इनकी सेवा का वीडियो इसलिए बनाते हैं ताकि लोग पशु सेवा के प्रति जागरूक हो, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा सेवा करें। की सेवा करने के बाद हम लोग गौशाला पहुंच गए। गौशाला में जैसे ही पहुंचे तो सबसे पहले पापा ने घोड़ी को गाजर की सेवा की और घोड़ी को गाजर बहुत ज़्यादा पसंद थी और बहुत ही ज़्यादा आराम से खा रही थी। और पापा ने इसके ऊपर प्यार से हाथ भी फेरा। पापा ने मुझसे कहा कि मेरा एक वीडियो बना दे, तो मैंने पापा का वीडियो बना दिया ताकि यादें रहें, जब भी देखें तो उनका अच्छा लगे। घोड़ी की सेवा करने के बाद हम लोग घोड़ी की सेवा करने के बाद हमने नंदी और गौ माता की सेवा करना शुरू कर दिया। इसके बीच में पापा ने मुझसे थोड़ी और गाजर मांग ली थी, मैंने पापा को और गाजर दे दी थी घोड़ी के लिए। मैंने देखा कि मेरा प्रिय नंदी महाराज मेरे सामने आ रहा था, जिसका नाम मैंने रखा है अनमोल। और अनमोल जी जैसे ही हमारे पास आए, मैंने उनको गाजर की सेवा की।